जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो पे हम लगाएँगे साइंस का टेस्ट नंबर सत्रह और यहाँ पर आपकी जो डेली क्लास है सुबह सात बजे होती है। यहाँ पर हम पच्चीस प्रश्न साइंस के डेली लेकर आते हैं। अगर आप किसी भी अगर एग्जाम की तैयारी करते हैं तो वीडियो देखिए, आपको एग्जाम जब देने जाएँगे तो इसका फ़ायदा जरूर देखने को मिलेगा। चलिए पहला प्रश्न है, चलिए जितने भी लोग यहाँ पर आ चुके हैं गुड मॉर्निंग, सभी को गुड मॉर्निंग। चलिए प्रश्न नंबर आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, क्वेश्चन नंबर वन, कैंसर के उपचार में प्रयुक्त अक्रिय गैस कौन सी होती है? दिए गए हमारे <clears throat> ऑप्शन है हीलियम, आर्गन, क्रिप्टॉन, रेडॉन। चलिए आपके पास सिर्फ फाइव सेकेंड का समय है, जवाब दीजिए इसका आंसर क्या होगा। चलिए अगर जवाब रेडॉन आ रहा है तो बिल्कुल सही जवाब होगा। कैंसर के उपचार में जो प्रयुक्त अक्रिय गैस होती है उसका नाम रेडॉन है और ये किससे प्राप्त होती है, किसके किससे प्राप्त होती है तो ये भी याद रखिएगा, अट्ठासी एटॉमिक नंबर होता है रेडॉन का और ये 226, ये ऐसा तत्व है इसी के क्षय से ही हमारा रेडॉन प्राप्त होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड प्रश्न पूछा गया है, अक्रिय गैस में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? अब देखो अक्रिय गैस में क्या होता है कि सभी के सभी इलेक्ट्रॉन युग्मित हो जाते हैं। जब सभी युग्मित हो गए तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी? ऑप्शन हमारे जीरो है, आठ है, चार है, अठारह है, तो जीरो वाला होगा। और ये भी याद रखिएगा आवर्त सारणी में अक्रिय गैसों को शून्य वर्ग में रखा गया है। हीलियम, नियान, आर्गन इस तरह की गैसें होती है ना, तो ये शून्य वर्ग में रखा गया है, यानी अठारहवें वर्ग में रखा गया है, ये भी याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया, निम्नलिखित में से किसे निश्चेतक के रूप में प्रयोग किया जाता है? N H three, N O, N O two, N two O. तो देखिए यहाँ पर निश्चेतक का मतलब होता है जैसे डॉक्टर कभी ऑपरेशन वगैरह करवाने जाते हैं ना, तो उसमें क्या होता है कुछ शरीर का पार्ट को शून्य कर देते हैं, तो उसमें क्या होता है हमें पता नहीं चल पाता है, है ना। तो यहाँ पर कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर एन टू ओ का प्रयोग किया जाता है। इसका राइट आंसर होगा डी, डी नंबर होगा N two O. N O two होता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ये हमारा क्या होता है नाइट्रस ऑक्साइड होता है। याद रखिएगा इसका रासायनिक फार्मूला अगर पूछ लेते हैं तो इसका नाम क्या होता है नाइट्रस ऑक्साइड होता है। याद रखिएगा ये भी नाइट्रस ऑक्साइड होता है, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड। नाइट्रस ऑक्साइड का केमिकल फार्मूला क्या होता है एन टू ओ होता है। और ये जो दोस्तों एन टू ओ होता है लाफिंग गैस के नाम से भी जाना जाता है, आप लोगों ने इसके बारे में सुना होगा, N two O laughing gas के भी नाम से जानते हैं। और इसका उपयोग सर्जरी में हो गया, दंत चिकित्सा में हो गया, इस तरीके से इसका प्रयोग करते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया है, सामान्यतः सोडियम को रखा जाता है, एल्कोहल में रखा जाता है, जल में रखा जाता है, अमोनिया में या मिट्टी के तेल में। एल्कोहल में थोड़ा रखते हैं, जल में। बताइए इसका आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर चार का। बिल्कुल सही है, अगर इसका जवाब डी नंबर आ रहा है मिट्टी के तेल में तो बिल्कुल सही जवाब है।
सोडियम जो होता है उसको मिट्टी के तेल में रखा जाता है। इसके अलावा ये भी याद रखिएगा जितनी भी हमारी क्षारीय धातुएँ होती हैं, क्षारीय धातुएँ कौन कौन सी होती हैं? क्षारीय धातुएँ जैसे लिथियम हो गया हमारा, सोडियम हो गया, ठीक है ना, और पोटेशियम भी हो गया। इन सबको दोस्तों मिट्टी के तेल में रखते हैं, क्योंकि ये जल और वायु के जैसे संपर्क में आता है ना तो ऑक्सीकृत हो जाता है, इसीलिए सोडियम को मिट्टी के तेल में रखते हैं। अगर इसके अलावा लिथियम, पोटेशियम भी पूछेगा ना तो भी आंसर हम डी नंबर ही देंगे। चलो आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फाइव, लाल फास्फो सॉरी सफ़ेद फास्फोरस को रखा जाता है क्योंकि, अब देखिए सफ़ेद फास्फोरस से पूछ लिया गया है कहाँ पे रखा जाता है। देखिए सफ़ेद फास्फोरस क्या होता है, जल में अविलेय होता है, घुलता नहीं है और ये हवा की उपस्थिति में जलने लगता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ठंडे पानी में, यानी पानी में रखना रखना पड़ता है, तो ऑप्शन कौन सा इसका सही होगा, बी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, जवाब देते रहिएगा। और इसका बताइए, सोने की शुद्धता कैरेट में दर्शाई गई है, सोने का सबसे शुद्ध रूप कितना होता है? अब देखिए सोने के अगर बारे में बात करते हैं तो सोना जो होता है चौबीस कैरेट का शुद्ध माना जाता है, ठीक है। और ऑप्शन भी दिया है कहीं क्या, चौबीस कैरेट बिल्कुल दिया है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर पहला ही होगा चौबीस कैरेट, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर पूछा गया है अठारह कैरेट सोने में शुद्ध सोने की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है। अब देखो अभी हमने बताया था कि जो चौबीस कैरेट का सोना होता है हंड्रेड परसेंट प्योर होता है, ठीक है ना। अठारह कैरेट में पूछा गया है सोने में शुद्ध सोने की कितनी प्रतिशत मात्रा होती है, तो चौबीस में शुद्ध होता है, यानी अठारह का पूछा गया है, परसेंटेज में निकालना है, अठारह बटे चौबीस कर देंगे। तो को जितने का पूछे उसको ऊपर लिखिए और बटे में रहेगा चौबीस, क्योंकि चौबीस हमेशा क्या होता है सोने की हंड्रेड परसेंट प्योरिटी बताता है शुद्ध, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, तो छः चौको चौ चार से काटेंगे, छः से नहीं कटेगा, चार से काट लो, चार छः चौबीस, चार दूनी आठ, चार पंच बीस, छः त्रिक अठारह, पच्चीस त्रिक कितना होता है पचहत्तर, यानी इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। डायरेक्ट याद रखिए, कई बार प्रश्न परीक्षा में पूछा भी गया है। अठारह कैरेट सोने में शुद्ध सोने की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी होगा पचहत्तर परसेंट। आगे पूछा गया है नेक्स्ट प्रश्न को धातुओं का राजा कहा जाता है। ऑप्शन हमारे दिए गए हैं सोना, चांदी, लोहा, एल्युमिनियम। चलिए जवाब दीजिए, मतलब कौन सी धातुओं का राजा कहा जाता है? तो देखिए सबसे सबको ये पता होगा सोना वैसे भी सबसे महँगा धातु है, मूल्यवान धातु है, तो सोना को ही हम धातुओं का राजा कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है, सामान्यतः वह धातु जो कमरे के तापमान पर तरल अवस्था में पाई जाती है। तो देखिए तरल अवस्था में पाई जाती है कमरे के तापमान पर, वो हमें वो क्या होता है, पारा होता है, ठीक है, मरकरी यानी पारा, ठीक है, पारा होता है। पारा जो ऐसा धातु है जो कमरे के तापमान, कमरे का तापमान होता है 27 डिग्री सेल्सियस, उस पर यह तरल अवस्था में पाई जाती है। और इसका रीजन क्या होता है पाने का, इसका जो गलनांक होता है ये भी याद रखिएगा, इसका जो गलनांक होता है माइनस में होता है thirty seven point nine degree Fahrenheit, ठीक है। इसका गलनांक माइनस में होता है। और दोस्तों गलनांक होता क्या है, किसी पदार्थ का जो गलनांक होता है ना, वही तापमान तो हमें बताता है जिस पर कोई तत्व जो होता है ठोस से द्रव अवस्था में क्या होता है, परिवर्तित हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो गलनांक से ही तो हमें पता चलता है। तो गलनांक माइनस होने की वजह से जैसे इसको कमरे के तापमान पर लेके आएंगे तो ये तरल अवस्था में कन्वर्ट हो जाती है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न पूछा गया, गुब्बारों में हाइड्रोजन की जगह हीलियम गैस भरी जाती है क्योंकि? ऑप्शन हमारे दिए गए हैं, हाइड्रोजन से हल्की होती है, ये हाइड्रोजन की तुलना में प्रचुर मात्रा में पाई जाती है, ये अज्वलनशील होती है या अधिक स्थायी होती है। चलिए जवाब दीजिए। तो देखिए दोस्तों, गुब्बारे में जो हाइड्रोजन की जगह हीलियम गैस भरने का रीजन मेन यही होती है कि ये अज्वलनशील होती है, ये वायु के संपर्क में आने से नहीं जलती है। तो बस ऑप्शन नंबर इसका राइट होगा, सी नंबर होगा, ये अज्वलनशील होती है, ठीक है। तभी देखा होगा गुब्बारे जो ऊपर की तरफ उड़ा करते हैं उसमें कौन सी गैस भरते हैं, हीलियम गैस भरी होती है और ये अज्वलनशील होती है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, लिखा हुआ हीलियम का प्रयोग गुब्बारों में क्यों किया जाता है, फिर से पूछ लिया गया है। इसका परमाणु क्रमांक दो होता है, ये हवा से हल्की होती है, ये पानी का एक घटक होता है, ये एक अक्रिय गैस है। तो देखिए ये हवा से हल्की होती है तभी तो ऊपर उड़ता है, हवा से भारी होगा तो कहाँ से उड़ पाएगा, तो बस सीधी सी बात है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी होगा सही आंसर। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है, तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु का नाम बताना है। ऑप्शन दिए गए हैं ब्रोमीन, नाइट्रोजन, फ्लोरीन, क्लोरीन। तो हमें ये बताना है कि तरल अवस्था में पाई जाने वाली जो अधातु है उसका नाम क्या है। तो देखिए तरल अवस्था में पाई जाने वाली एकमात्र ऐसी हमारी अधातु है उसका नाम है ब्रोमीन। याद रखिएगा ब्रोमीन है, ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा। और ये भी याद रखिएगा ये हमेशा सामान्य जो टेम्परेचर होता है ना तो उसमें ये तरल अवस्था में ही पाई जाती है। और इसका जो रंग पूछ लेता है, कभी-कभी पूछ लेता है कि बताइए ब्रोमीन जो गैस होती है किस रंग की होती है, तो ये भी याद रखिएगा लाल भूरे रंग की होती है, लाल भूरे रंग की होती है। इसका जो कलर होता है लाल भूरे रंग का होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखिए पूछा गया निम्न में से कौन सा हैलोजन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है। ऑप्शन हमारे दिए गए हैं फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, क्लोरीन। तो देखिए कौन सा हैलोजन सबसे अभिक्रियाशील होता है, तो इसमें सारे के सारे हैलोजन दिए गए हैं, तो सबसे अभिक्रियाशील अधिक पूछा गया तो फ्लोरीन होगा। ऑप्शन नंबर इसका ए नंबर सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, पूछा गया माचिस की तीली के सिरे पर फास्फोरस के कौन से अपरूप का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन हमारे दिए गए हैं कोई भी फास्फोरस, लाल फास्फोरस, काला फास्फोरस या बैंगनी फास्फोरस। तो दोस्तों माचिस की तीली के सिरे पर जो रेड कलर का एक लेप लगा रहता है, पूछा गया है वो फास्फोरस का जो है किस कौन से कलर का होता है, तो वैसे भी आप लोगों ने देखा होगा लाल फास्फोरस का प्रयोग किया जाता है, रेड कलर का होता है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी नंबर सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, लिखा है नेक्स्ट प्रश्न है, वह धातु जो विषैली नहीं होती है, सोना, कैड-, कैडमियम, कोबाल्ट, क्रोमियम।
तो देखिए यहाँ पर कौन सी धातु विषैली नहीं होती है तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सोना हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली अक्रिय गैस कौन सी है? हीलियम, नियान, आर्गन और क्रिप्टॉन। इन चारों में से हमें ये बताना है कि वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली अक्रिय गैस कौन सी है। तो याद रखिएगा सबसे अधिक जो अक्रिय गैस वायुमंडल में पाई जाती है तो वो आर्गन होती है, ठीक है ना, आर्गन होती है। ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। और ये भी याद रखिएगा कि दोस्तों जो हंड्रेड परसेंट गैसों में से सिर्फ अक्रिय गैसों की जो भागीदारी होती है मात्र एक परसेंट होती है। अब एक परसेंट में एक परसेंट तो अक्रिय गैस होती है, सौ पर समझ लीजिए कितना कम होती है। अब इसमें से भी zero point nine three percent जो होता है हमारा आर्गन का होता है, याद रखिएगा। तभी तो पूछा गया है ना कि अक्रिय गैसों में बताइए सबसे अधिक मात्रा में, तो अक्रिय गैसों में एक परसेंट में जीरो पॉइंट नाइन थ्री किसकी भागीदारी होती है, आर्गन की होती है, तो इसका आंसर आर्गन हो जाएगा। हाइड्रोजन की खोज किसके द्वारा की गई थी? अब देखिए हाइड्रोजन गैस है, इसकी खोज किसने किया था? बायल, चार्ल्स, कैवेंडिश, प्रीस्टले। तो जवाब अगर आपका कैवेंडिश आ रहा है तो बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, सी नंबर होगा कैवेंडिश। और ये कब खोज की गई थी? सत्रह सौ छाछठ में की गई थी हाइड्रोजन गैस की खोज। और ये हाइड्रोजन गैस क्या होती है? सबसे हल्की गैस होती है, ये भी याद रखिएगा। हाइड्रोजन गैस हमारी क्या होती है? सबसे हल्की गैस होती है, सबसे हल्की गैस होती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आवर्त सारणी में बाएँ से दाएँ बढ़ने पर तत्वों की संख्या समान रहती है। चलिए अठारह नंबर का जवाब दीजिए। ऑप्शन हमारे दिए गए इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, कक्षाओं, न्यूट्रॉन। तो देखिए आवर्त सारणी में जब हम बाएँ से दाएँ बढ़ते हैं ना, तो वहाँ पर जो कक्षाएँ होती हैं ना, उनकी संख्या क्या होती है? समान होती है। और रही बात हमारी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की, तो इनकी संख्या घटती बढ़ती रहती है। तो समान वाला पूछा गया है तो ऑप्शन नंबर सी टिक कर देंगे। दूध के पीएच मान की प्रकृति कैसी होती है? आंशिक अम्लीय, आंशिक क्षारीय, उच्च अम्लीय, उच्च क्षारीय। देखिए दूध के पीएच मान की प्रकृति कैसी होती है? अब देखिए दूध में क्या होता है कि यहाँ दूध की देखो वैसे तो दूध का पीएच मान क्या होता है? सात से कम होता है, अम्लीय होगा, ठीक है ना। सात से अगर कम होता है तो क्या होता है? अम्लीय होता है। लेकिन अम्लीय में भी हमारे दो ऑप्शन दे दिए हैं, आंशिक अम्लीय, उच्च अम्लीय, ये दो ऑप्शन तो वैसे भी नहीं होंगे। अब आंशिक होता है कि उच्च होता है? तो देखो दूध में उपस्थित जो लैक्टिक एसिड होता है, इसी की वजह से पीएच का पीएच जो इसकी वैल्यू होती है सात से कम होती है। सात से कम होती है ना, इसकी पीएच वैल्यू क्या होती है? सात से सात से कम होती है, ठीक है ना, सात से कम होती है, सात से कम होता है और ये हल्का अम्लीय होता है। कैसा होता है? हल्का या आंशिक। तो इसका आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, आंशिक अम्लीय। आगे बढ़ते हैं। मनुष्य के रक्त का पीएच मान कितना होता है? बीस नंबर का जवाब दीजिए। ऑप्शन दिए गए हैं आंशिक अम्लीय, उच्च अम्लीय, आंशिक क्षारीय, उच्च क्षारीय। अब देखिए मनुष्य के रक्त का पीएच मान पूछा गया है, ठीक है ना। तो देखिए मनुष्य के रंग का रक्त का पीएच मान। तो क्षारीय होता है, सबको पता है। क्षारीय क्यों होता है? क्योंकि इसका जो पीएच मान होता है सात से अधिक होता है। जिसका पीएच मान सात से अधिक होता है क्षारीय होता है, सात से कम अम्लीय होता है, सात के बराबर होता है तो उदासीन होता है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं, क्षारीय में भी हमारे दो ऑप्शन है, ये दो ऑप्शन तो अम्लीय के नहीं होंगे, तो यहाँ पर भी इसका आंसर हम आंशिक क्षारीय लगाएंगे। देखिए दोस्तों, जब भी क्षारीय वाले में अगर आंशिक और उच्च वाला दिया हो तो आंशिक वाला ही टिक करिएगा, वही आपका आंसर राइट होगा। और इसकी अगर हम पीएच मान की वैल्यू अगर हम बात कर लेते हैं तो सेवन पॉइंट थ्री फाइव से लेकर सेवन पॉइंट फाइव के बीच में होती है, ठीक है, मनुष्य के रक्त के पीएच मान की। अगला प्रश्न है, बिना बुझे चूने का रासायनिक सूत्र क्या होता है? ये प्रश्न कई बार पूछा गया है। ऑप्शन हमारे दिए गए हैं C A two O, C A two C O three, C A O two और सी ओ। अब देखिए, बिना बुझे चूने का रासायनिक फार्मूला पूछा गया है, तो बिने, बिना बुझे चूने का रासायनिक फार्मूला होता है कैल्शियम ऑक्साइड को कहते हैं। किसको कहते हैं? कैल्शियम ऑक्साइड को कहते हैं। कहाँ पे लिखा हुआ है? Option number D. तो ये तो हमें पता चल गया कि क्वेश्चन नंबर 21 का जो आंसर होगा सी ए होगा। और ये भी याद रखिएगा कि कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है ना सी ए ओ, सी ए ओ को अगर हम जल के साथ मिला देते हैं वाटर के साथ, तो ये हमारा बन जाता है calcium hydroxide, C A O H का होल ट्वाइस। अब देखो, कैल्शियम ऑक्साइड यानी बिना बुझे चूने को अगर हम जल के साथ क्रिया करा दें तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है, और इसी को बोलते हैं बुझा चूना। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्या बोलते हैं? बुझा चूना, बुझा चूना। तो देखो, कभी अगर प्रश्न पूछ लेता है कि बुझे चूने का फार्मूला बताइए तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। बिना बुझे चूने का फार्मूला पूछेगा तो कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ, ये भी याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, चूने के पानी में कौन सा क्षार उपस्थित होता है? ऑप्शन दिए गए हैं sodium hydroxide, magnesium hydroxide, calcium hydroxide, ammonium hydroxide. ठीक है, देखिए चूने के पानी में कौन सा क्षार उपस्थित होता है, अभी इसके पहले जस्ट हमने बताया था, तो याद रखिएगा सोडियम, सोडियम नहीं, इसका ऑप्शन क्या है? सोडियम है, मैग्नीशियम है और कैल्शियम, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होगा। ठीक है, सी नंबर इसका राइट आंसर होगा। चूने के पानी में कौन सा क्षार उपस्थित होता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है। अभी इसके पहले बताया था ना हमने, सी ए ओ को अगर हम जल के साथ मिला देते हैं तो हमारा क्या बनता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ही तो बनता है, तो यही होता है। ठीक है ना, ये यही तो होता है। तो चूने के पानी में कौन सा क्षार उपस्थित होता है? Calcium hydroxide. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, एक अम्ल तथा एक क्षार के बीच होने वाली अभिक्रिया को क्या कहते हैं? अपचयन, क्रिस्टलीकरण, उदासीनीकरण। अभी देखिए दोस्तों, हमने बताया था अम्ल यानी एसिड होता है, बेस यानी क्षार होता है। जैसे ही हम अम्ल को और क्षार को मिला देते हैं तो इससे हमारा क्या बनता है? लवण बनता है।
साल्ट और और क्या बनता है? जल, ठीक है ना? और क्या बनता है? जल बनता है, ठीक है ना? तो देखो एसिड और बेस को मिलाने से साल्ट बनता है, वाटर बनता है। तो इसी को, यही जो बनने की जो प्रक्रिया ना अम्ल क्षार से, इसी को हम कौन सी अभिक्रिया बोलते हैं? उदासीनीकरण अभिक्रिया बोलते हैं। तो पूछा गया था इसी अभिक्रिया का नाम पूछा है तो कौन सा टिक कर देंगे? सी नंबर, उदासीनीकरण अभिक्रिया होती है। आगे बढ़ते हैं। नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? अब देखिए नींबू के रस का पीएच मान हमें बताना है, तो नींबू के रस का पीएच मान तो दो होता है, दो यानी सात से कम, दो तो कहीं दिया नहीं है, तो इसका राइट आंसर हम क्या बताएंगे? सात से कम यानी बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। और पीएच पैमाने की सीमा कितनी होती है? जीरो पॉइंट सेवन या आठ से लेकर चौदह के बीच में होती है, या जीरो से लेकर चौदह के बीच में होती है, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों पीएच वैल्यू जो होती है जीरो से लेकर चौदह तक होती है, और यहाँ पर देखिए जीरो से लेकर चौदह की रेंज होती है, सभी को पता होगा। और इसके पहले भी बताया था कि पीएच वैल्यू अगर सेवन से कम है अम्लीय, सेवन से अधिक है क्षारीय, और सेवन के इक्वल होता है ना तो उदासीन होता है। तो दोस्तों एक ऐसा टेस्ट लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पर जो डेली आपकी क्लास रहती है सुबह सात बजे, आप लोग सभी लोग टाइम से आ जाया करिए, डेली क्लास होती है। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।